हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। प्यारे बच्चों, आज की इस वीडियो में हम सभी क्लास सेवन्थ की उर्दू की किताब jaan pehchaan का सबक नंबर चौदह पढ़ेंगे। क्या पढ़ेंगे? Sone ka chuha। क्या पढ़ेंगे? Sone ka chuha। तो आप सभी बहुत ध्यान से ये कहानी सुनेंगे और देखेंगे और मेरे साथ साथ पढ़ते भी जाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। एक बार अचानक एक मालदार सौदागर की मौत हो गई। सौदागर बोलते हैं तिजारत करने वाले को। उसके लालची रिश्तेदारों ने उसकी बेवा से सब कुछ छीन लिया। इस बात से वो डर गई और अपने बेटे सोमदत्त को लेकर वहां से कहीं दूर चली गई। वो अपने बेटे से बहुत प्यार करती थी। अपनी थोड़ी सी आमदनी में उसने सोम सोमदत्त को तालीम दिलाई। जब वो सोलह साल का हो गया तो उसकी माँ ने कहा, मेरे प्यारे बेटे, तुम एक ताजिर की औलाद हो, तुम्हें अपने बाप की तरह कोई कारोबार करना चाहिए, लेकिन उसके लिए हमारे पास सरमाया नहीं है। बच्चों, सरमाया बोलते हैं पूंजी, दौलत। इस शहर में एक अमीर ताजिर रहता है। ताजिर बोलते हैं तिजारत करने वाले को, ठीक है। वो होनहार नौजवानों को कारोबार के लिए रकम उधार देता है। तुम उसके पास जाओ और मदद मांगो। क्या बोला? तुम उसके पास जाओ और मदद मांगो। दूसरे दिन नौजवान सोमदत्त उस अमीर ताजिर के घर गया। वहां पहुंचकर उसे मालूम हुआ कि व्यापारी का मिजाज बिगड़ा हुआ है। वो किसी दूसरे नौजवान पर गुस्सा उतार रहा था। तुम्हें कारोबार करने के लिए मैंने काफी रुपया दिया था, तुमने उसका क्या क्या किया? तुमने कोई मुनाफा भी नहीं कमाया। मुनाफा बोलते हैं बच्चों फायदा, नफा। असल रकम भी गंवा बैठे। तुम जानते नहीं हो कि कारोबार कैसे किया जाता है। नौजवान ने कहा, नहीं जनाब आली। नौजवान ने क्या जवाब दिया? नहीं जनाब आली। आगे देखते हैं क्या होता है। देखो, क्या बोला? देखो, ताजिर ने एक मरे हुए चूहे की तरफ इशारा करते हुए कहा, एक मरे हुए चूहे की तरफ इशारा करते हुए कहा कि एक होशियार आदमी इस मरे हुए चूहे को भी पूंजी मानकर पैसा कमा सकता है। सोमदत्त ने उस मरे हुए चूहे की तरफ देखा, एक लम्हे के लिए सोचा और चूहे को उठाकर ताजिर के पास ले गया। यानी ताजिर के पास लेके गया और पूछा कि मैं आपसे पूंजी के रूप में ये चूहा उधार ले रहा हूँ। उसने ताजिर से कहा, यानी सोमदत्त ने कहा कि ये मरा हुआ चूहा मैं आपसे उधार ले रहा हूँ, ये एक तरीके की पूंजी है। ताजिर ने सोमदत्त की बात ताजिर ने सोमदत्त की तरफ देखा और हंस पड़ा, लेकिन सोमदत्त संजीदा था। वो मरे हुए चूहे को उठाकर बाहर ले आया। जब वो चूहे को लेकर जा रहा था तो एक ताजिर ने अपनी दुकान से आवाज़ लगाई, ए नौजवान, चूहे को फेंकना मत, मेरी बिल्ली को दे दो, वो भूखी है। सोमदत्त ने चूहा बिल्ली को दे दिया। उसके बदले में उसने सोमदत्त को दो मुट्ठी जौ दे दिए। कितना क्या दे दिया बच्चे? बहुत ध्यान से देखेंगे कि उस आदमी ने उसके बदले में, यानी मरे हुए चूहे के बदले में सोमदत्त को दो मुट्ठी जौ दे दिया। क्या दे दिया? जौ। क्या दे दिया? जौ। आगे चलते हैं, देखिए क्या होता है। सोमदत्त ने जौ के दानों को खूब पीसा। किसको पीसा? आप सभी ने गेहूं देखा होगा, वैसे ही जौ होता है। सोमदत्त ने जौ के दानों को खूब पीस लिया। उसके बाद एक घड़े में पानी भरकर एक चौराहे पर जा बैठा। वहां उसने बहुत सी लकड़ों लकड़हारों को जंगल से लकड़ियां लाते हुए देखा। वो बहुत थके हुए थे। सोमदत्त ने उन्हें पिसा हुआ जौ और पानी दिया। क्या दिया? पिसा हुआ जौ और पानी दिया। लकड़हारे बहुत खुश हुए। हर एक ने उसे दो दो लकड़ियां दी। सोमदत्त ने ये लकड़ियां बाजार में बेच दी। उसके बेचने से जो पैसे मिले उसने कुछ और जौ खरीद लिया। क्या खरीदा? जो लकड़ियां बेची उससे जो पैसे मिले उससे उसने और जौ खरीद लिए। दूसरे दिन सोमदत्त फिर चौराहे पर जाकर बैठ गया। लकड़हारों को पिसा हुआ जौ और पानी देने लगा। उन्होंने फिर बदले में लकड़ियां दी। ये लकड़ियां भी उस, आगे देखते हैं, सभी बच्चे ध्यान से सुनते रहें, देखिए कि क्या होता है। बाजार में जाकर बेच दें। कई दिन सोमदत्त ने लकड़ियां बेच बेच कर काफी पैसा जमा कर लिया और वो लकड़ियों का छोटा सा कारोबार करने लगा। बरसात शुरू हो गई। शहर में ईंधन की कमी हो गई और लकड़ियों की कीमत बढ़ गई। लकड़ियों की कीमत बढ़ गई। सोमदत्त ने लकड़ियां अच्छे दामों पर बेच दी। इसी, इस पैसे से उसने एक दुकान खोल दी। अपनी होशियारी और मेहनत से वो कारोबार में तेजी से तरक्की तरक्की करता गया। कुछ सालों बाद कुछ सालों बाद कुछ ही सालों में उसका शुमार शहर के अमीर ताजिरों में होने लगा। लेकिन उस अमीर ताजिर को नहीं भूला जिसने उसे मरा हुआ चूहा लिया था, जिसने उस जिससे उसने मरा हुआ चूहा लिया था। एक दिन उसने sone ka chuha बनवाया और उस ताजिर से मिलने गया। मैं आपका बहुत एहसानमंद हूँ सेठ जी, उसने सर झुकाकर कहा, आपने मुझे राह दिखाई। ये कहकर उसने Sone ka chuha ताजिर को दे दिया। ताजिर ने हैरत से कहा, ये क्या है? मैंने तुम्हें तो कुछ उधार नहीं दिया था। क्या बोला? ये क्या है? मैंने तुम्हें कुछ उधार दिया था। यानी क्वेश्चन कर रहा है कि कुछ उधार दिया था। जी हाँ, आपने मुझे एक मरा हुआ चूहा उधार दिया था। सोमदत्त ने ताजिर को सारी कहानी सुनाई। ताजिर सोमदत्त की कहानी सुनकर बहुत खुश हुआ और इतना मुतासिर हुआ, इतना मुतासिर, मुतासिर मतलब इतना ज़्यादा उसके ऊपर सोमदत्त की कहानी का असर पड़ा कि उसने अपनी लड़की की शादी सोमदत्त से कर दी। सोमदत्त अपनी बीवी और माँ के साथ ऐशो आराम से रहने लगा। है ना कितनी अच्छी कहानी। अब हम सभी इसका सवाल जवाब हल करेंगे, तो सभी बच्चे कॉपी और पेन लेकर बैठ जाएंगे। तो मेरे प्यारे बच्चों, पहला सवाल क्या है कि सोमदत्त की माँ के साथ उसके रिश्तेदारों ने क्या सलूक किया? तो सोमदत्त के वालिदा, वालिद सॉरी, सोमदत्त के वालिद, वालिद बोलते हैं बाप को, फादर को। सोमदत्त के वालिद की मौत के बाद उसके लालची रिश्तेदारों ने उसकी माँ से सब कुछ छीन लिया था। ठीक है, आगे चलते हैं। अब हम सभी दूसरा सवाल करेंगे। दूसरा सवाल क्या है प्यारे बच्चों कि 16 साल का होने पर सोमदत्त की माँ ने उससे क्या कहा था? तो जब सोमदत्त 16 साल का हो गया तो 16 साल का होने पर सोमदत्त की माँ ने कहा, मेरे प्यारे बेटे, तुम एक ताजिर की औलाद हो, तुम्हें अपने बाप की तरह कोई कारोबार करना चाहिए। और सोम, सोमदत्त ने ऐसा ही किया। तीसरा सवाल है, ताजिर दूसरे नौजवानों पर, नौजवान पर गुस्सा क्यों कर रहा था? ताजिर दूसरे नौजवान पर इसलिए गुस्सा कर रहा था कि उसने कारोबार के लिए काफ़ी रुपया दिया था और उसने कोई मुनाफा, मुनाफा यानी कोई फ़ायदा नहीं कमाया और असल रकम भी गंवा बैठा। चौथे नंबर पर आते हैं प्यारे बच्चों, ये सवाल थोड़ा बड़ा हो गया है, लेंथी है, तो आप सभी इसे भी करेंगे क्योंकि क्वेश्चन ही ऐसा है कि सोमदत्त किस तरह शहर का अमीर आदमी बन गया। तो आप सबको पूरी कहानी बतानी है ना, थोड़ा तो शॉर्ट फॉर्म में तो बताएंगे ही बताएंगे आप सभी। तो चलिए शुरू करते हैं। सोमदत्त ने पूंजी के रूप में ताजिर के सामने पड़ा हुआ मरा चूहा उधार लिया। जब वो उसे लेकर चला तो दूसरे ताजिर ने उसे दो मुट्ठी जौ के जौ देकर चूहे को अपनी बिल्ली को खिला दिया। सोमदत्त ने जौ को पीसकर पानी में मिलाकर जंगल से लकड़ियां लाने वाले लकड़हारों को पिलाया। उन्होंने उसे लक, उन्होंने उसे लकड़ियां दी। सोमदत्त लकड़ियां बेचकर काफी पैसा जमा कर लिया और वो लकड़ियों का छोटा सा कारोबार करने लगा। बाद में शहर में जब ईंधन की कमी हुई तो उसने अच्छे दामों पर लकड़ियां बेच दी। इस पैसे से उसने दुकान खोली और कुछ ही सालों में उसका शुमार शहर के अमीर ताजिरों में होने लगा। आते हैं अब हम पांचवें सवाल पे प्यारे बच्चों। सोमदत्त ने ताजिर को Sone ka chuha चूहा क्यों दिया? सवाल पूछा जा रहा है कि सोमदत्त ने ताजिर को Sone ka chuha क्यों दिया? तो सोमदत्त ने ताजिर का बहुत एहसानमंद था। सोमदत्त ताजिर, उस ताजिर का बहुत एहसानमंद था क्योंकि उसने उसे राह दिखाई और एक बड़ा ताजिर बन गया। वो मरा हुआ चूहा जो सोमदत्त ने ताजिर से उधार लिया था, उस चूहे को वो उससे लौटा ना सका। हाँ, उसने उसकी जगह एक Sone ka chuha बनवाकर ताजिर को पेश किया और उसका एहसानमंद रहा, है ना। देखा कितनी प्यारी कहानी थी ये। अब हम सभी चलते हैं। अच्छा प्यारे बच्चों, पहले नंबर पर है इसका, आ, तीसरे नंबर पर आप अब बुक में देखेंगे खाली जगह है कि नीचे दी हुई खाली जगहों को आपको भरना है। तो देखिए, एक बार अचानक एक मालदार सौदागर की मौत हो गई। दूसरे नंबर पर है वो किसी दूसरे नौजवान पर गुस्सा उतार रहा था। कौन उतार रहा था? ताजिर। सोमदत्त ने जौ के दानों को खूब पीसा था, है ना, खूब पीसा था, तभी तो पानी और जौ का आटा पिलाया था सबको। चौथे नंबर पर सोमदत्त ने ये लकड़ियां बाजार में बेच दी। कहाँ बेच दी प्यारे बच्चों? बाजार में। अमीर ताजिर सोमदत्त की कहानी सुनकर बहुत खुश हुआ। आगे चलते हैं कि नीचे दी हुए लफ्ज़ों के वाहिद लिखने लिखने हैं। बच्चों आप सबको पता है वाहिद जमा किसे कहते हैं। हिंदी में, हिंदी में आप सभी वाहिद को एक वचन बोलते हो और हिंदी में बहुवचन को उर्दू में जमा बोलते हो। यानी उर्दू में हम वाहिद जमा बोलते हैं और इंग्लिश हिंदी में वाहिद सॉरी एक वचन बहुवचन और इंग्लिश में सिंगुलर प्लूरल बोलते हो। ठीक है, तो यहाँ पे जितने भी हुरूफ दिए हैं जैसे अमवात, तालीमात, एहसानात, मालूमात, ये सारी चीज़ें क्या है, सारे अल्फाज लफ्ज़ क्या है बच्चों, ये जमा है। आप सबको इसका वाहिद बनाना है। ये तो ये देखिए अमवात का क्या होगा, मौत, तालीमात का क्या होगा, तालीम, एहसानात का क्या होगा, एहसान, मालूमात का क्या होगा, मालूम, जवाबात का क्या होगा, जवाब। तो बच्चों, प्यारे बच्चों, इसमें क्या हुआ है आप सभी ध्यान देंगे कि जितने भी जमा है सब में अलिफ और ते जोड़ा गया है। देखिए अलिफ और ते जोड़ा गया है सब में, है ना। आगे चलते हैं, अब हम चलेंगे, ये भी, इसे भी हम सभी हल करेंगे। नीचे दिए हुए लफ्ज़ों को मिसाल के मुताबिक बदलना है, जैसे रिश्ता, रिश्ते, चूहा, चूहे।
ठीक है? रिश्ता, रिश्ते, चूहा, चूहे, सरमाया, सरमाए, लम्हा, लम्हे, मशवरा मशवरा, मशवरे, रुपया, रुपए, पैसा, पैसे। तो इस तरीके से हम सभी ने इसे भी हल कर लिया फटाफट। अब आगे चलते हैं। ये देखिए, मिसाल के मुताबिक इसे भी करना है प्यारे बच्चों। इसमें क्या करना है आपको, जैसे मक्कार दिया हुआ है तो मक्कार में आपको छोटी ये ऐड करना है तो मक्कारी हो जाएगा। लालच में छोटी ये लगा देंगे तो क्या हो जाएगा, लालची हो जाएगा। आगे चलते हैं। कारोबार में अगर आपने छोटी ये लगा दिया तो क्या हो जाएगा, कारोबारी हो जाएगा। व्यापार में क्या लगाएंगे, ये लगा देंगे तो क्या हो जाएगा, व्यापारी। होशियार में छोटी ये लगा देंगे तो होशियारी। इस तरीके से ये अल्फाज बन जाएंगे। आगे चलते हैं, आगे चलते हैं, ये रहा। तो यहाँ पे प्यारे बच्चों मैं आप सबको बता दूं, इस सबक में बार बार आपने देखा होगा एहसान मंद आया आया था। क्या, जिसका मतलब होता है एहसान मानने वाला। एहसानमंद किसको बोलते हैं, एहसान मानने वाला। तो यहाँ पे देखिए कि जैसे दौलत है, अगर हमने दौलत में मंद जोड़ दिया तो दौलतमंद, फिक्रमंद, यहाँ पे फिक्र है, ये फिक्रमंद, ज़रूरतमंद, सब में आपको मंद लगाना है, जो कि ये लाहका है। किसी भी अल्फाज के आखिर में जब हम कोई नया अल्फाज जोड़ देते हैं तो वो लाहका कहलाता है। जैसे हाजत हाजतमंद, ख्वाहिश ख्वाहिशमंद, इस तरीके से आप सभी इसे करेंगे। ठीक है, तो प्यारे बच्चों उम्मीद करती हूँ कि आपको ये वीडियो बहुत अच्छी लगी हो और सारी चीज़ें समझ में आ गई हो। अगर अगर कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछें, मैं ज़रूर रिप्लाई करूँगी। और प्यारे बच्चों अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक सब्सक्राइब शेयर करना ना भूलें। Thank you, thank you so much.